स्वागत और नमस्कार मेरे बिहार के वीरों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम लोग देखने वाले हैं बिहार के सात निश्चय पार्ट टू। इसका पार्ट वन हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अगर पार्ट वन आप लोगों ने नहीं देखा है तो देख लीजिए, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। पार्ट वन, पार्ट टू को आज लोग हम देखेंगे डिटेल में, जैसे पार्ट वन देखा है। This is me Kumar Pankaj और स्वागत करता हूं आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल CrackNow पर। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि हम पढ़ाते हैं बिल्कुल फ्री। सात निश्चय योजना बहुत महत्वपूर्ण रहता है बिहार के किसी भी एग्जाम के लिए, सब एग्जाम्स में इसमें क्वेश्चन आते हैं bpsc तक, ठीक है। तो सात निश्चय योजना के बारे में अगर शुरुआत में हम देखें तो 2015 में इसको शुरू किया गया था नीतीश कुमार जी द्वारा, और 2016 से ये धरातल पे आ गई थी पूरी तरह, और 2016 से ये क्रियान्वित की जा रही थी। 2021 में सात निश्चय 2 शुरू हो गया है, जिसको 2020 में लॉन्च किया गया था, और 2021 से ये शुरू हो गई थी। जैसे 2015 को में लाया गया था सात निश्चय योजना को, और ये 2016 से शुरू हुई थी धरातल पे। उसी तरह 2020 में लाया गया सात निश्चय 2 को, और 2021 से ये शुरू हो गई थी। तो सात निश्चय योजना को सुचारू रूप से कार्यान्वयन करने के लिए बिहार राज्य सरकार द्वारा एक विशेष टीम तैयार की गई थी, और 2021 में जो ये योजना आई है उस समय मुख्यमंत्री के सलाहकार थे श्री प्रशांत किशोर जी, जो चुनाव के समय में सलाहकार के तौर पे काम करते हैं। कई जगह इनको देखा गया है, बंगाल में मुख्यमंत्री जो रही हैं ममता बनर्जी, उनके भी ये सलाहकार रहे हैं, और बिहार में ये मुख्यमंत्री के सलाहकार रहे हैं नीतीश कुमार जी द्वारा। तो ये दोनों बातें ध्यान रखनी है। इसके लिए एक विशेष टीम काम करती है। जब बजट आता है तो वो इन सात निश्चय को ध्यान में रख के ही बजट लाया जाता है। इतनी बात आपको इसके बारे में पता होनी चाहिए, ठीक है। तो शुरू करते हैं सात निश्चय, विकसित बिहार के लिए सात निश्चय। पार्ट वन में हमने देखा था आर्थिक हल, युवाओं को बल, आरक्षित रोजगार, महिलाओं को अधिकार, हर घर बिजली लगातार, हर घर नल का जल, घर तक पक्की गली नाली, शौचालय निर्माण, घर का सम्मान, अवसर बढ़े आगे बढ़ें। इसमें से सीधे क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं, तो आपको चार या पांच या दो या तीन योजनाएं दे दी जाती हैं, उसमें पूछा जाता है कि इनमें से कौन थी या कौन नहीं थी। तो ये आपको नाम रटे होने चाहिए, ठीक है। पार्ट वन को डिटेल में हम देख चुके हैं, तो पार्ट टू आज हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो पार्ट टू आज शुरू करते हैं। इसमें पहले देख लेते हैं क्या क्या है। तो युवा शक्ति बिहार की प्रगति, सशक्त महिला सक्षम महिला, हर खेत को सिंचाई के लिए पानी, स्वच्छ गांव समृद्ध गांव, स्वच्छ शहर विकसित शहर, सुलभ संपर्कता और सबके लिए स्वास्थ्य सुविधा। ये आप यहाँ पे सातवां है। इसको कैसे याद रखना है मैं आपको बताऊंगा, परेशान मत होइए। सात निश्चय पार्ट टू। तो देखिए, युवा शक्ति बिहार की प्रगति। आप युवा, वो कहते हैं कि युवा शक्ति जो है वो बिहार की प्रगति है, रोजगार दीजिए उनके लिए। तो क्या क्या है देखेंगे। सशक्त महिला सक्षम महिला, महिला सशक्त हो, तो पहला युवा हो गया, दूसरा महिला हो गया, ठीक है। जैसे मैं बोल रहा हूँ वैसे ध्यान रखिएगा, पहला युवा, फिर महिला, फिर किसान आता है तो हर खेत तक पानी, ठीक है, युवा महिला किसान, उसके बाद गांव की बात की है स्वच्छ गांव समृद्ध गांव, फिर शहर की बात की है स्वच्छ शहर विकसित शहर, फिर गांव और शहर को जोड़ने के तौर पे आप इसको देख सकते हैं, कनेक्टिविटी होगी और आसान, तो इसमें गांव की जो सड़कें हैं उनको मेन सड़क से जोड़ने की बात है, ठीक है। फिर सबके लिए स्वास्थ्य है, तो अब आप इसको कैसे याद रखेंगे, युवा महिला किसान, ठीक है, उसके बाद गांव शहर, फिर गांव शहर को जोड़ना, फिर उसके लिए सबके बाद आता है स्वास्थ्य। स्वास्थ्य भी तो जरूरी है बेहतर होना, तो ये सात हैं, सात निश्चय योजना पार्ट 2, इनको बहुत अच्छे से याद रखिएगा, जैसे मैंने बताया ऐसे याद करेंगे तो कभी नहीं भूलेंगे, ठीक है। चलिए अब डिटेल में देखते हैं एक एक चीज़ को। पहला है युवा शक्ति बिहार की प्रगति, इसके अंतर्गत उच्च शिक्षा के लिए स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना, ये मैं इसके बारे में पहले बता चुका हूँ पार्ट 1 में बहुत डिटेल में। तो स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना जो है उसको कंप्यूटर प्रशिक्षण, संवाद कौशल और व्यवहार कौशल का वादा किया गया है पार्ट 2 के अंदर, युवा शक्ति बिहार की प्रगति में, ठीक है। आर्थिक हल युवाओं को बल जो था उसी का ये दूसरा पार्ट है, 2.0 इसको समझ सकते हैं। स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना उसमें भी थी, उसी का जिक्र यहाँ पे किया गया है। कंप्यूटर प्रशिक्षण देंगे और कौशल और व्यवहार कौशल का वादा किया। तो इसमें आपको टर्मिनोलॉजी सिर्फ याद रखनी है, कंप्यूटर प्रशिक्षण, स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना, जो साथ ही साथ आईटीआई और पॉलिटेक्निक जो संस्थान है उनमें प्रशिक्षण की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाने की बात यहाँ पे की गई है। तो युवा शक्ति बिहार की प्रगति में सिर्फ यही बात आपको ध्यान रखनी है। इसमें जो आंकड़े हैं वो बजट के आंकड़े हम इससे जोड़ के देखेंगे जब बजट आएगा, हर बार का बजट जब आता है तो ये चीज़ें बदल जाती हैं, इसीलिए यहाँ सिर्फ हम योजना देखेंगे, बजट के आंकड़े अलग से इससे रिलेट करने होते हैं। हर साल का बजट इसमें ऐड हो जाता है, इन्हीं योजनाओं को ध्यान में रख के बजट भी लाती है सरकार, ठीक है, ये बात ध्यान रहेगी। तो ये युवा शक्ति बिहार की प्रगति, इसमें टूल रूम क्या है, हर प्रमंडल में टूल रूम होगा, ऐसी बात कही गई है, मैंने इसकी इमेज यहाँ पे रखी है। और अगर आप इसमें डीप में देखना चाहें तो 10वीं 12वीं पास युवाओं के लिए भी इसमें दीर्घकालिक प्रशिक्षण की बात की गई है। तो ये है युवा शक्ति बिहार की प्रगति, ठीक है, ये हो गया आपका 1, ठीक है। ये सक्षम बिहार स्वावलंबी बिहार इनका एक टैगलाइन है, ये हर जो है आपकी निश्चय में देखने को मिलेगा, हम सारे निश्चय को फोटो के साथ भी देखेंगे, ठीक है। अगला है सशक्त महिला सक्षम महिला, इसके तहत महिलाओं को सशक्त और सक्षम बनाने की योजना है। तो जैसा नाम है वैसा ही इसका काम भी है। इसमें जो याद रखना है आपको, महिला में महिलाओं को उद्यमिता में बढ़ावा देने के लिए ये विशेष योजना लाई गई है और परियोजना लागत के 50%, ये ध्यान रखिएगा, 50% या अधिकतम 5 लाख रुपए ब्याज मुफ्त ऋण दिया जाएगा। मान लीजिए अगर 10 लाख रुपए का कुछ शुरू किया जाना है उद्यमिता महिला के द्वारा, तो उसका 50% कितना होता है, पाँच लाख होता है तो पाँच लाख रुपए या फिर पचास परसेंट, ठीक है। अगर मान लो किसी ने बारह लाख का शुरू किया तो उसका पचास परसेंट तो साठ लाख रुपए, छः लाख रुपए हो जाएगा, लेकिन सरकार का क्या है, मैक्सिमम पाँच लाख रुपए तक देगी या फिफ्टी परसेंट देगी, ठीक है। ये बात दोनों ध्यान रखनी है। सीमा पचास परसेंट अथवा अधिकतम पाँच लाख रुपए तक जो ब्याज होगा वो मुक्त ऋण होगा और जो और जो उसके अधिक होगा उस पर ब्याज लिया जाएगा, ठीक है। बहुत कम ब्याज होगा पर पचास परसेंट तक कुछ भी ब्याज नहीं होगा, ब्याज मुक्त होगा और पाँच लाख रुपए की अधिकतम सीमा है, उससे ज़्यादा पे फिर लिया जाएगा, ठीक है। बात समझ में आ गई है। अगर पचास परसेंट जो है वो पाँच लाख से कम रहता है, ठीक है, या पाँच लाख तक रहता है तो ब्याज मुक्त ऋण होगा, लेकिन अगर पचास परसेंट ज़्यादा हो जाता है तो पाँच लाख रुपए के ऊपर फिर ब्याज लगना शुरू हो जाएगा। ये दोनों बात को बहुत अच्छे से समझिए। ये उद्यमिता के लिए हो गया। साथ ही उच्चतर शिक्षा के लिए अगर महिलाओं को प्रेरित करने के लिए इन्होंने क्या किया है, जो ट्वेल्थ पास करने वाली बच्चियाँ हैं, ठीक है, जो महिलाएं हैं ट्वेल्थ पास करने वाली बच्ची हैं, उनको पच्चीस हज़ार रुपये दिए जाएंगे और ग्रेजुएट होने पे पचास हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाएगी। तो कितने हो जाते हैं ये, ग्रेजुएट हो जाती हैं तो पचास और जब वो ट्वेल्थ में है तो पच्चीस, इस तरह पचहत्तर हज़ार रुपये जो है टोटल वो दिए जाएंगे एक बच्ची को जो ट्वेल्थ पे पच्चीस और जब वो ग्रेजुएट हो जाती है तो पचास हज़ार रुपये, ठीक है। ये ध्यान रखना, पच्चीस हज़ार और पचास हज़ार कैसे कैसे हैं, इसको उल्टा सीधा करके भी पूछ सकता है। अगर आपको यहाँ ये देखें तो फोटो में भी वही बात बोली गई है जो मैंने आपको बताई है, और वो सक्षम बिहार स्वावलंबी बिहार जो है इनकी टैगलाइन है, ये हर फोटो पे आपको देखने मिलेगी, ठीक है। ये फोटो मैंने इसलिए डाला ताकि आप इससे थोड़ा सा ये दिमाग में याद करने में आसानी होती है, आपको इससे रिकॉल करने में आसानी होती है। ये यहाँ पे आप देख भी सकते हैं, महिलाएं उद्यम विकास से जुड़ी हुई हैं, पीछे वो इमेज भी दी हुई है, ठीक है। चलिए अब तीसरा देखते हैं, हर खेत तक पानी। तो ये किसानों से जोड़ के आप इसको देख सकते हैं, हर खेत में सिंचाई के लिए पानी दिया जाएगा इससे। तो इसमें क्या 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 कहा गया है, पाँच सालों में हर खेत तक हर खेत तक सिंचाई करने का इनका लक्ष्य है। अगले पाँच साल यानी दो हज़ार इक्कीस से ये शुरू हुई है तो दो हज़ार पच्चीस तक या छब्बीस तक आप इसको मान सकते हैं। मुख्यमंत्री सात निश्चय जो टू का है, ये हर खेत में सिंचाई के लिए पानी तकनीकी सर्वे भी इसमें शुरू किया गया है। खेती के लिए सौ दिन में पाँच सौ चौंतीस टीमें जो हैं वो तकनीकी सर्वे करेंगी, अड़तीस टीमें मॉनिटरिंग करेंगी। तो ये बात भी आपको याद रखनी है इसमें थोड़ा सा कि जो सौ दिन में पाँच सौ चौंतीस टीमें तकनीकी सर्वे कर रही हैं और अड़तीस टीमें जो हैं वो मॉनिटरिंग कर रही हैं। तो पाँच सालों में हर खेत तक सिंचाई का लक्ष्य है। समय सीमा आपको जरूर याद रखनी है, ठीक है। तो ये हर खेत तक पानी हो गया थर्ड, ठीक है।
फोर्थ क्या है? स्वच्छ गांव समृद्ध गांव, ठीक है। इसको आपको नंबर सही याद रखना है, ऐसे भी पूछ लेगा पहला क्या है दूसरा क्या है, तो आपको इनका नंबरिंग सही याद होना चाहिए, आगे पीछे नहीं, एकदम डिटेल में ढंग से एक जैसा है वैसा याद रखिए। स्वच्छ गांव समृद्ध गांव, तो सभी गांवों में सोलर स्ट्रीट लाइट, ठोस और तरल अपशिष्ट प्रबंधन, ठीक है, पशु और मत्स्य संसाधनों के विकास की भी बात इसमें की गई है। समृद्ध गांव तभी तो होगा। स्वच्छ गांव के लिए क्या है? अपशिष्ट प्रबंधन है, स्ट्रीट लाइट है। समृद्ध गांव के लिए क्या है? संसाधन जो है, पशु और मत्स्य संसाधन, उनके विकास की योजना बनाई गई है। इसके साथ ही हर घर नल का जल योजना जो है उसको भी आगे रखा जाएगा, उसको भी बढ़ाया जाएगा। तो हर घर नल का जल जो है वो निश्चय पार्ट वन का योजना है, उसको भी अभी ये कंटिन्यू कर रहे हैं पार्ट टू में, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। स्वच्छ गांव समृद्ध गांव में क्या है? सोलर स्ट्रीट लाइट, अपशिष्ट प्रबंधन, पशु और मत्स्य संसाधनों का विकास और हर घर नल का जल, ठीक है, ये इसके अंदर है, ध्यान रखिएगा। अगर पांचवी देखें तो स्वच्छ शहर विकसित शहर पांचवी है। इसके अंतर्गत वृद्धों की आश्रय स्थल, शहरी गरीबों के लिए बहुमंजिले आवास, तो इसमें सबसे ध्यान रखना है आवास। ठोस और तरल अपशिष्ट प्रबंधन स्वच्छ शहर में भी है, जैसे गांव में था, ठीक है, तो इसमें ये अपशिष्ट प्रबंधन आएगा। विद्युतीकृत शवदाह गृह है, ठीक है, शवदाह गृह विद्युतीकृत, और मोक्ष धाम का निर्माण इसमें शामिल है। शहर में ये चीज़ें ज़रूरी होती हैं। गांव में तो जो है अंतिम संस्कार ऐसे ही खुले जंगल की तरफ किया जाता है, लेकिन शहर में मोक्ष गांव धाम जैसी जो है अवधारणा होती है। शवदाह गृह विद्युतीकृत भी बनाए जाते हैं। अपशिष्ट प्रबंधन की बात है, शहर में और गांव में सेम है, ठीक है। आवास की एक चीज़ है जो ध्यान रखनी है आपको शहर में, ठीक है। गाँव में आवास के लिए ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन शहर में आवास के लिए बात की गई है। ये स्वच्छ शहर विकसित शहर के तहत हम देख रहे हैं। सक्षम बिहार स्वावलंबी बिहार इनका टैगलाइन है, इसको बार बार मैं बोल रहा हूँ, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगली देखते हैं क्या है निश्चय। तो कनेक्टिविटी होगी और आसान। इसमें कनेक्टिविटी का तात्पर्य है कि जो गांव की जो सड़कें हैं, ये जो गांव हैं उनको मुख्य शहर से, मुख्य धारा से जोड़ना। इसके तहत लोगों की सुविधा के लिए गांव को प्रमुख शहरों से जोड़ा जाएगा, बाईपास रोड तैयार किए जाएंगे, फ्लाईओवर तैयार किए जाएंगे ताकि कनेक्टिविटी और बेहतर हो सके, ठीक है। इसकी इमेज मुझे नहीं मिली है कहीं पे, आप लोग इसको ऐसे ही याद कर लीजिए, कनेक्टिविटी होगी और आसान, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इसमें गांव को प्रमुख सड़कों से जोड़ना है, बाईपास है ताकि क्विक जो है मूविंग हो सके, फ्लाईओवर आदि हैं, ये भी ध्यान रखना है आपको। अगली योजना है सबके लिए स्वास्थ्य सुविधा। तो इसके तहत गांव-गांव तक स्वास्थ्य सुविधाओं को बेहतर बनाने और बेहतर पशु स्वास्थ्य प्रबंधन, इसमें पशुओं का स्वास्थ्य भी है और लोगों का स्वास्थ्य भी है, दोनों की बात यहाँ पे की गई है। उसके लिए आधारभूत व्यवस्था यानी बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर की बात है, उसको तैयार करने की योजना है। इसमें कॉल सेंटर और मोबाइल ऐप की भी सहायता से चीज़ों को और आगे बढ़ाया जाएगा। डोर स्टेप सेवा का वादा किया गया है कि कॉल सेंटर और मोबाइल सेवा के जरिए, मोबाइल ऐप के जरिए आपके दरवाजे तक, आपके डोर स्टेप तक सेवा पहुंचाई जाएगी, ऐसा कहा गया सबके लिए स्वास्थ्य सुविधा में, ठीक है। इसके अलावा टेलीमेडिसिन के जरिए, जो टेलीमेडिसिन होता है फ़ोन के थ्रू, ठीक है, टेलीमेडिसिन के जरिए पीएचसी, पी सीएचसी के साथ ही अनुमंडल और जिला अस्पतालों को भी जोड़ने की बात कही गई है। तो टेलीमेडिसिन को भी आपको इसमें याद रखना है, ये मैंने बोल्ड इसीलिए किया हुआ है, महत्वपूर्ण है। तो इसमें ध्यान रखने वाली चीज़ क्या है, टेलीमेडिसिन, कॉल सेंटर और मोबाइल ऐप, ठीक है, ये है जो डोर स्टेप तक इसमें सेवा का वादा है। मौजूद अस्पतालों की सुविधाओं को बेहतर बनाने और उसके विस्तार का वादा किया गया है सबके लिए स्वास्थ्य सुविधा में। इतनी चीज़ें यहाँ पे आपको याद रखनी है, ठीक है। अब ये इसका टैगलाइन है वही सक्षम बिहार स्वावलंबी बिहार, और ये आप देख सकते हैं निश्चय सेवन सबके लिए स्वास्थ्य सुविधा, लोगों को और अच्छी स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध कराने के लिए सुविधाओं का विस्तार, बेहतर पशु स्वास्थ्य प्रबंधन के लिए बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट किया जाएगा, ऐसा इसमें बोला गया है सातवीं में। अब इसका सारांश देख लेते हैं जल्दी से, सातों का जो महत्वपूर्ण बातें हैं जो इसमें याद रखनी है। तो राज्य के हर खेत तक सिंचाई का पानी पहुंचाया जाना, युवाओं के स्किल डेवलपमेंट और उद्यमिता के लिए नया विभाग, जिसमें आप चाहें तो स्किल डेवलपमेंट में आप इसको जो स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड है उसको कह सकते हैं, उद्यमिता के लिए जो आईआईटी और पॉलिटेक्निक में बात की गई है उसकी बात आप यहाँ पे याद रख सकते हैं, ठीक है। इंटर उत्तीर्ण होने वाली जो अविवाहित छात्राएं उनको पच्चीस हज़ार रुपये, स्नातक उत्तीर्ण होने वाली महिलाओं को पचास हज़ार रुपये, इसको आप याद रख सकते हैं, ठीक है। सभी गांवों में सोलर स्ट्रीट लगाया जाएगा, गांव-गांव तक लोगों के लिए स्वास्थ्य सेवाओं की बेहतर उपलब्धता, यानी डोर बेल पे टेलीमेडिसिन के थ्रू, मोबाइल ऐप के थ्रू, ऐसे करके आप इसको याद रख सकते हैं। और एक आता है उद्यमिता के लिए महिलाओं की, तो वो महत्वपूर्ण है, या तो 50% राशि मुफ्त होगी या अगर अधिकतम 5 लाख रुपए जो ऋण मुक्त राशि दी जाएगी। तो इतना अगर आप याद रख लेते हैं इसमें और इन योजनाओं के नाम याद रख ले हैं तो आपको सात निश्चय पार्ट 2 से क्वेश्चन गलत नहीं होगा, पार्ट 1 को जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये वीडियो कैसा लगा आप जरूर बताइएगा मुझे कमेंट करके, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करा करो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। मॉक क्वेश्चंस के लिए आप फेसबुक पे मेरे से जुड़ सकते हैं, crack now state PCS one day exams के नाम से चैनल है। इंस्टाग्राम पे भी मैं मॉक क्वेश्चंस डालता हूँ, CrackNow एट होम, वहाँ आप मुझसे जुड़ सकते हैं। अंतिम में बात आती है pdf की, तो pdf आपको इसका मिलेगा मेरे टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम का लिंक जो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से टेलीग्राम पे जुड़िए, वहाँ आपको pdf ये मिल जाएगी, ठीक है। Thank you so much for watching, have a good day, all the best for your exam, जय हिंद।